लक्ष्मी बहू, अभी झाड़ू लगा रही हो?
हाँ माँ जी, झाड़ू पड़ी थी, हमने कहा लगा ले। बताइए कोई काम था क्या?
अरे दादी कब से चिल्ला रही हैं चाय के लिए, पूजा करके बैठी हैं, चाय बना दो चाय बना दो। अभी हमने नहाया नहीं है, चाय बना देती।
नहाया तो हमने भी नहीं है माँ जी, हम भी काम ही कर रहे थे, जा रहे हैं नहा के बनाई दे रहे हैं।
अरे इतनी देर में तो मैं ही नहा के बना दूंगी। चल तू झाड़ू लगा रही है तो लगा। ये बता, सुनता बहू प्रिया बहू कहाँ है? वही बना देंगी।
कहाँ सुन रही हैं, दोनों सो रही हैं। हम गए थे बुलाने कि उठ जा उठ जा, उठ ही नहीं रही हैं, एक दूसरे को चुनौती दिए सो रही हैं उसरी उसरा।
अभी तक सो ही रही है?
हाँ
रुको मैं जगाती हूँ उनको, तुम झाड़ू लगाओ।
ठीक है।
आहा, सूता पड़े हैं, उठ जाओ, सो लिया हो तो। खोपड़ा पे धूप छाई है, लेकिन देखो मैडमों की आंखें नहीं खुल रही हैं, लग रहा है जैसे रात भर मूंग दलती रही हूँ। उठ जाओ महारानियों, आराम हो गया हो तो क्या आराम फरमा रही हैं।
आह, आराम मिला।
हम्म, कैसा गंधवाई है, पाद रही है, डड़ीक रही है, इसको शर्म नहीं आ रही। सुनता बाहू, हम्म, उठ जा, जमाए हगा मुँह तो काहे गंधवाए हो। अरे राम, क्या खा के सोई थी रात में, इतना बुरा सुन दिया। हम्म।
दीदी आपका दिमाग खराब है क्या? ऐसे कौन पताई करता है? उठो, दिमाग खराब करके रख दिया, सोने भी नहीं देती हो।
आ, तुम्हारे की क्या बोलूं तुम्हें। सुनता बाहू उठ जा, वरना ला रही हूँ डंडा भी, रुक।
कौन है, क्या हो गया, सोने भी नहीं दे रहे हैं।
अरे उठ जा सोने वाली, जहाँ हगमूत, देखो तो क्या पाद रही है, हैं?
ए, माँ जी, माँ जी आप यहाँ क्या कर रही हैं?
देखने आई थी तुमको, आराम में सो रही हो कि नहीं, धूप वूप तो नहीं आ गई है। मैंने सोचा धूप आ गई होगी तो दो चार खटियां आजू बाजू से लगा के चादर ढक दूंगी, आराम से सो लो, दो चार रात की जगी हो, है ना। और द मूंग दलती रही हो, सब दल गए कि या नहीं? थोड़ा बहुत बचे हो तो सो जाओ, फिर से दल ले।
अरे माँ जी क्या बताएं, ऐसी आंख लगी बता नहीं सकते, अभी तक सोते रह गए। हाँ माँ जी आप तो जानती हैं सुबह टाइम नींद अच्छी आती है, रात में आए ना आए, लेकिन सुबह ऐसी आंख लगती है कि पुट्टे से सो ही जाते हैं।
कलाकारों चलो, काम चोरो उठो, चलो जल्दी, दादी को चाय बनानी है। चलो एक लोग फटाफट नहाओ, चाय बनाओ दादी को।
माँ जी मुझे तो बहुत तेजी से लैटरिन लगी है, दम निकली जा रही है, मैं जाऊं?
अरे जा जल्दी से, इधर ही मत हग लेना। प्रिया बाबू तू निकल जा, हाथ मुंह धो, नहा धो, कुल्ला उल्ला मंजन कर, गंधवा रही है मुंह खड़े खड़े। रात में प्याज खा के सोई थी क्या?
हाँ माँ जी प्याज लहसुन की चटनी खाई थी।
हम्म, तभी तो हमारे मुंह से जैसी बदबू आ रही। चल मुंह धो जाके कुल्ला कर।
जी माँ जी।
तंग करके रखा है, दोपहर तक सोती हैं, रात में बोलती हूँ जल्दी सो जाओ तो नहीं, दो बजे रात तक हे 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 हो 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 फोन चलाएंगी, टीवी देखेंगी, मानेगी नहीं। आग लगे इनकी फोनों में, मार पता नहीं का नाच देखती हैं, मार पिटर पो भे पाँव पाँव, क्या क्या दुनिया भर का ड्रामा देखती हैं फोन में, या नहीं कोई काम की चीज़ कर लेना, बस उल्टे सीधे काम करेंगी, उल्टे सीधे दो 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 ढाई ढाई बजे तक जगेंगी वहाँ और यहाँ दोपहर तक सोएंगी। कोई चिंता फिक्र नहीं है, जहाँ खाने वाले आ जाए, चाहे जो कोई आ जाए, बस धुंधवाती रहेंगी पड़े पड़े। ठहरी बेचारी लक्ष्मी बहू, वही सीधी साधी पड़ जाती है, सुमारी ढकेली वही फिरती है, चारों तरफ से लथेड़ी जाती है, लक्ष्मी बहू ये कर दो, लक्ष्मी बहू वो कर दो, बेचारी की बुरी दशा है।
दादी हाँ? क्या हुआ, इतना बड़ा मुंह बाग क्यों खड़ी है सुनता बहू? अरे ये देख रहे हैं, हमको माँ जी ने गाली सुना दी दो चार और जगा लिया, हम सो रहे थे, नींद वैसे भी पूरी नहीं हुई। आप तो चाय पी रही हैं, हमसे कह रही हैं दादी को चाय चाहिए, जाओ फटाफट नहाओ बनाओ। आप तो चाय पी रही हैं, किसने बना दी दादी? किसी ने नहीं, कौन बनाएगा, हमने खुद ही बना ली। लक्ष्मी बहू ने भी नहीं नहाया, किसी ने नहाया ही नहीं घर में, सब बिना नहाए अघोरी धोरी घूम रहे हो, तो क्या करें, खुद ही बनानी पड़ेगी। अब चिल्लाते चिल्लाते गला थक गया हमारा, तो हमने कहा चलो हम ही बना लेते हैं। अरे दादी कैसी बात कर रही हैं आप, हम तो आ रहे थे ना बनाने चाय, आपने क्यों बना ली? अब तुम भी क्या बनाती, तुम्हारे चक्कर में बैठते तो हमको ना दो दिन बाद चाय मिलती। अभी उठी हो, फिर नहाओगी, पूजा करोगी, फिर जाके चाय बनाओगी, इससे अच्छा हम ही ने बना ली, कोई बात नहीं। जाओ और भी बनी रखी है, जाओ जल्दी से नहा धो, पूजा पाठ करो, पी लो चाय।
सुबह से घूम रहे हैं बिलबिलाते हैं, इससे कह रहे हैं उससे कह रहे हैं अम्मा जी के लिए चाय बना दो, चाय बना दो, लेकिन कोई नहीं सुनता है। तीन टिकट महाविकट ये तीनों आफत की हैं, ढंग से कोई काम नहीं करती हैं, ये धुंधवा रही बारह बजे तक। और लक्ष्मी बहू अकेले क्या क्या करे बताइए आप।
हाँ बहू, तूने बात तो सही कही, बारह बजे तक ये सोती हैं। लक्ष्मी बहू बेचारी अकेले क्या क्या करे। तेरे हाथ पैर सलामत है, तू सही साथ है कि नहीं?
हाँ अम्मा जी, मेरे हाथ पैर तो सही हैं, देखिए मेरे हाथ पैरों को तो कुछ नहीं हुआ।
तो नहा के तू भी चाय बना सकती थी, हैं? कहे तेरे हाथ में कौन सा कीड़े मकोड़े लग गए थे? चोट वोट लग गई थी क्या? ये यहाँ वहाँ ढहकी पेका करती घूम रही है, जितनी देर इधर उधर चिल्लाती फिरती रही इतनी देर में तू चाय नहीं बना सकती थी मेरे लिए?
हाँ अम्मा जी, ये तो हमने सोच ही नहीं पाया था। सही कह रही हैं, जितनी देर इनको चिल्लाते रहे उतनी देर में तो हम ही बना दे। हम लक्ष्मी बहू से बोल भी रहे थे, लेकिन दिमाग ही काम नहीं किया, इनको जगाने चले गए।
<laughs> और जब तक हम जग के आए हैं दादी ने खुद ही बना के पी ली। जितना तू इधर उधर दिमाग लगाती है ना उतना काम में लगा लिया कर, हैं? बस बहुओं पे मड़राती रहेगी, बहुओं पे मड़राती रहेगी कि तुझे कुछ ना करना पड़े। देखना एक बुढ़ापे में ना तेरी बहुत बुरी दशा होगी, कढ़ लेगी, कोई एक गिलास पानी नहीं देगा, ठीक है ना? हमको देख, हम तो अभी तक ही अपना खुद का काम कर लेते हैं, हम किसी पे डिपेंड नहीं है, किसी के भरोसे नहीं है। तू ना बस दूसरे कंधे पे रख के बंदूक चलाती है कि कोई कर दे, कोई काम कर दे, हला डोल जैसी घूमती रहती है। बातें देखो तो हाथ हाथ गज गज भर की मारेगी, काम धाम की कुछ नहीं है। अरे दादी कुछ मत कहिए माँ जी को, माँ जी की गलती नहीं है, क्या करें, अब बहुओं ने आदत खराब कर दी है तो अब उनका मन नहीं लगता काम करने में, कोई बात नहीं है। अब दादी हम ना अभी चाय बनाएंगे दोबारा, तो आप पीना, बढ़िया मसालेदार बनाएंगे। चुप चुप, जला के नहा दो, चाय बना के हम रखाएंगे, पी ले, दोबारा चाय बनाएंगे। सब तेरे चलते परवतिया, सब तेरे चलते हो रहा है जो भी हो रहा है। तू मक्कारी करेगी तुझे बहुएं देखेंगी वैसे ही करेंगी। ये ना सुनता बहू पूरी तेरे पे ही गई है। वो तो लक्ष्मी बहू को देखो, पता नहीं उसको तेरी लत क्यों नहीं लग रही है। नहीं जैसी तू है बिल्कुल बराबर का टक्कर देती है तुझे सुनता बहू मक्कारी में। दोनों की दोनों सास बहुएं काम चोर हो, एक दूसरे के भरोसे, बस इधर की ढकेल उधर, उधर की ढकेल उधर। तेरा बस नहीं चलता नहीं तो तू तो सोचेगी एक बहू लग जाए तो मुझे खाना भी खिलाए, जाके हगनौड़ा में बैठ जाया कर तो एक को शौचाने के लिए लगा ले तो वो तुझे शौचा दिया करेगा।
गलती हो गई अम्मा जी हमसे, अब हम खुद ही ध्यान रखेंगे आपका। क्या करें, अब बहुओं के भरोसे छोड़ देते हैं, बहुएं हैं मक्कारी करती हैं, उनके साथ साथ हमारी भी डांट पड़ जाती है।
हाँ हाँ हाँ, इतनी जिम्मेदार होती तो काहे के लिए पूरे घर के लाइन कैन खराब करके रखी है तूने। अच्छा था सिलाई करती थी, बढ़िया काम में बिजी रहती थी, अब फ्री रहने लगी है तो फड़फड़ाने लगी है, तेरे पर निकल आए हैं। सही कहते हैं, जब तक काम में दाबे रहो तो सही रहता है। अब तो तू सोचती है बस अब तो मेरे पास कोई काम ही नहीं है, आराम ही आराम है। सुन, कल से ना बहू के बराबर काम करेगी, बहुएं अपना काम करेंगी, तू पूरा काम मेरा करेगी, समझी ना? और कल से अगर लापरवाही हुई ना तो सोच लेना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। कितनी भोली बन के खड़ी है, जैसे कुछ जानती नहीं है।
जी अम्मा जी, इस बार की माफ़ी चाहती हूँ, कल से कोई गलती नहीं होगी, आगे से आगे सारा काम आपका होगा, बिल्कुल परेशान ना होइए, पहली और आखिरी गलती है मेरी।
जा नहा धो, पूजा पाठ कर, बातें बनाना तो कोई तुझसे सीखे।